दोस्तों, आज के इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग UPPSC Geography Optional के जो 2020 में पूछे गए क्वेश्चन हैं उसमें से एक प्रश्न को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का क्वेश्चन का टॉपिक क्या है? Give a reasoned account of coral bleaching. प्रवाल विरंजन का एक तर्कसंगत विवरण प्रस्तुत कीजिए। तो इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे कोरल ब्लीचिंग होती क्या है, कोरल ब्लीचिंग होने के लिए क्या-क्या रीजंस, क्या-क्या कॉजेज रिस्पॉन्सिबल हैं, उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले इंट्रोडक्शन पार्ट में आप बताओगे कि कोरल होते क्या हैं। तो दोस्तों, कोरल पॉलिप्स एक तरह से एनिमल का नाम है जो कि एक मैरीन एनिमल है और बहुत ही छोटे होते हैं। तो आप ऐसे डिफाइन कर सकते हो, कोरल पॉलिप्स क्या होते हैं, मैरीन माइक्रो एनिमल्स होते हैं। और एक्चुअली ये आइसोलेशन में नहीं रहते हैं, इनके साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है अलगाई के साथ, यानी अलगाई और कोरल पॉलिप्स दोनों मिल के साथ साथ रहते हैं। और अलगाई क्या करता है, 90% जो फूड की रिक्वायरमेंट होती है कोरल पॉलिप्स को, चूँकि एनिमल है कोरल पॉलिप्स तो अपने से फूड तो बना नहीं सकता, तो 90% जो फूड की रिक्वायरमेंट है कोरल पॉलिप्स को वो अलगाई से मिलती है, ठीक है। और अलगाई कहाँ पे रहता है, कोरल पॉलिप्स क्या करते हैं, म्यूचुअल यहाँ पे रिलेशनशिप है, तो कोरल पॉलिप्स के जो टिश्यूज होते हैं, जो ऊतक होते हैं, उसी में अलगाई रहते हैं। और कोरल पॉलिप्स उसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, एक तरह से घर प्रोवाइड करता है, और अलगाई फिर उसको फूड प्रोवाइड करता है। तो इस तरह से सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है दोनों में, ठीक है। और कोरल जो हमारी पॉलिप्स होती हैं और अलगाई दोनों मिलके बहुत ही कलरफुल हमारी प्रोडक्टिव इकोसिस्टम ओशियन की बनाते हैं, जिसको कि हम आ, कोरल आइलैंड्स भी बोलते हैं, कोरल रिफ्ट भी बोलते हैं। और यही हमारा ओशियन का ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी इसीलिए बोला जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव हमारी वो इकोसिस्टम होती है। तो इस तरह से आप कोरल पॉलिप्स के बारे में आप यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर सकते हो इंट्रोडक्शन पार्ट में। अब यहाँ पे रीजन्स पूछा है कोरल, कोरल ब्लीचिंग की, तो सबसे पहले आप कोरल ब्लीचिंग होती क्या है उसको भी आप यहाँ पे बता सकते हो। तो जैसा कि अभी इंट्रोडक्शन पार्ट में हम लोग डिस्कस किए कि कोरल पॉलिप्स और अलगाई दोनों में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है और कोरल पॉलिप्स के टिश्यू में ही अलगाई रहती है, ठीक है। तो सर्टेन जब इन्वायरमेंटल कंडीशन होते हैं जिसके तहत कोरल जो पॉलिप्स होती है वो अपने टिश्यू से अलगाई को एक्सपेल कर देती है, बाहर कर देती है, या अलगाई खुद से ही कोरल पॉलिप्स को छोड़कर चला जाता है, तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं कोरल ब्लीचिंग।
कोरल कोरल ब्लीचिंग इसलिए बोलते हैं कि कोरल पॉलिप्स जो पहले कलरफुल दिखता था अलगाई के चले जाने से फिर वो हमारा वाइट कलर का दिखता है, इसलिए इसको बोलते हैं ब्लीच हो गया। तो कोरल ब्लीचिंग हमारी ये फिनोमेना होती है। कोरल ब्लीचिंग क्या होती है? शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए भी हो सकती है, यानी अलगाई कुछ दिनों के लिए छोड़ के जा सकता है या बहुत ही लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए दोबारा आए ही ना छोड़ के। तो लॉन्ग ड्यूरेशन में यदि ऐसा होता है तो कोरल पॉलिप्स को चूँकि 90 परसेंट खाना अलगाई देता है, अलगाई बहुत देर तक, बहुत दिनों तक यदि अलग हो जाता है तो कोरल पॉलिप्स भी मर जाता है, ठीक है। तो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए थोड़ा स्ट्रेस में रहता है, लेकिन लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए यदि अलगाई बाहर हो जाती है कोरल पॉलिप्स से तो कोरल पॉलिप्स की डेथ हो जाती है कोरल ब्लीचिंग के चलते, ठीक है। ये हमारा कोरल ब्लीचिंग हो गया, इसको हिंदी में बोलते हैं प्रवाल विरंजन। अब एक अच्छे से इमेज से भी आप बता सकते हैं कोरल ब्लीचिंग होती क्या है। तो देखो, ये मान लो हमारा एक कोरल पॉलिप्स है, इसका जो स्ट्रक्चर है, और इसमें जो कलरफुल है वो हमारे अलगाई है, रेड कलर का मान लो अलगाई यहाँ पे दिया गया है। तो कोरल पॉलिप्स यहाँ पे टिश्यूज में रह रहा है और कुछ दिनों के लिए ये हमारे स्ट्रेस्ड कोरल है, इसलिए क्योंकि कुछ जो अलगाई हैं वो तो चले गए हैं, कुछ अलगाई अभी भी हैं, तो ये हमारे स्ट्रेस में है क्योंकि इसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स या खाना कोरल पॉलिप्स को नहीं मिल रहा है। लेकिन सारे अलगाई यदि यह बाहर हो जाए और एक कोरल पॉलिप्स जो कोरल पॉलिप्स है वो वाइट कलर का दिखने लगे तो इसको बोलते हैं ब्लीच्ड कोरल, ठीक है, कोरल ब्लीच कोरल ब्लीचिंग हो गई है। तो इस तरह से आप इमेज यहाँ पे आप दर्शा सकते हो। अब कोरल ब्लीचिंग की फिनोमेना के आप समझा सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि इसके रीजंस क्या हैं कोरल ब्लीचिंग का। तो देखो, कोरल ब्लीचिंग का बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन मेनली जो रीजंस होता है, जो प्रैक्टिकली जो अभी हमारी हो रहे हैं, ये हमारी सी वाटर की वार्मिंग की वजह से होते हैं और ओशन की एसिडिफिकेशन की वजह से होते हैं और ओशियन में जब पोल्यूशन होती है उसकी वजह से होते हैं और सेडिमेंटेशन यदि वाटर में हो जाती है तो होते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि कोरल कहाँ पे रह सकते हैं, ठीक है। वैसे आपको लिखना नहीं है, लेकिन आप समझने के लिए यहाँ पे बोल सकते हो। कोरल की जो फेवरेट जो इन्वायरमेंटल कंडीशन होती है वो हमारी सी वाटर होती है। सी वाटर में भी ट्रॉपिकल सी वाटर, यानी कि ओशन की टेम्परेचर 24 से 29 डिग्री की सेंटीग्रेड के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। यदि 24 से 29 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में नहीं हो के 29 से ज़्यादा डिग्री सेंटीग्रेड हो गई या 24 से कम, यानी कि ठंडे ज़्यादा वाटर है, तो वहाँ पे कोरल ब्लीचिंग होने लगेंगी। तो पहली बात है यहाँ पे वार्मिंग यदि ओशन होती है किसी भी कारणवश, मान लो यहाँ पे कोई इंडस्ट्री लगी हुई और इंडस्ट्री गर्म वाटर सी में छोड़ दी तब पर भी वार्मिंग हो सकती है कोस्टल एरिया में जहाँ पे कोरल है, या वहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग के चलते वाटर यदि वार्म हो जाती है, उनतीस डिग्री से ज़्यादा हो जाती है, तो हमारी कोरल से जो अलगाई होते हैं वो बाहर हो जाते हैं और ब्लीच हो जाते हैं। तो पहला हमारी क्या है, वार्मिंग अप वो सी वाटर, और इसकी फेवरेट जो कंडीशन होती है, आइडियल जो कंडीशन होती है, चौबीस से उनतीस डिग्री जो टेम्परेचर होती है। और जो जो हमारे कोरल कोरल होते हैं वो सी वाटर में ही रहते हैं। अब किसी कारणवश जो हमारी सी वाटर जो सलाइन होती है वो हमारी एसिडिक होने लगे या हमारी कम सलाइन होने लगे, तो कम सलाइन होने की वजह से हमारी कोरल पॉलिश भी हमारी ब्लीचिंग, कोरल जो होते हैं वो हमारे ब्लीचिंग होते हैं। देखो ओशियन एसिडिफिकेशन होने का और भी रीज़न है, जैसे मान लो फ्रेश वाटर, जैसे हमारी ग्लोबल वार्मिंग हो रही हो और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो फ्रेश वाटर हमारे यहाँ पे और ज़्यादा आने लगे तो हमारी जो सलाइन वाटर है वो हमारी कम हो जाएंगे। और इसके अलावा जो एसिड रेन होती है वहाँ पे इंडस्ट्रीज लगे हुए हैं और एसिड रेन हो जाने से एसिड जो ओशियन में जा रही है, एसिडिफिकेशन हो रहा है, उसकी वजह से भी हमारी एसिडिफिकेशन बढ़ सकती है। तो warming up sea water, ocean acidification दोनों ही हमारी रिस्पॉन्सिबल होती हैं कोरल ब्लीचिंग के लिए। इसका जीता जागता एग्जाम्पल भी आप दे सकते हो, जो हमारी ग्रेट जो कोरल रिफ्ट बैरियर थे ऑस्ट्रेलिया के ईस्टर्न पार्ट में, वहाँ पे सी वाटर की टेम्परेचर ज़्यादा होने के चलते, पोल्यूशन ज़्यादा होने के चलते वहाँ की जो कोरल ब्लीचिंग बहुत ही मास लेवल पर हुई थी, कब, 2016-17 में। फिर तीसरी हमारी रीजन हो सकती है ओशियन पोल्यूशन। ओशियन पोल्यूशन या तो इंडस्ट्रीज से जो बहुत ज़्यादा वहाँ पे डिस्चार्ज हो रहे हैं, या ह्यूमन एक्टिविटी जो सीवेज की पाइप है या सरफेस रन ऑफ है उसकी वजह से पोल्यूशन बढ़ रहे हैं, या वहाँ पे मान लो किसी कारणवश शिप से ऑयल स्पिल हो गया, या वहाँ पे टूरिज्म वहाँ पे जा रहे हों और टूरिस्ट लोग क्या करते हैं, बहुत सारा जो चीज़ें हैं वहाँ पे लेफ्ट करके छोड़ के आ जाते हैं, तो हमारी ओशियन पोल्यूशन बढ़ जाती है। तो ओशियन पोल्यूशन बढ़ने से भी उस एरिया में यदि पोल्यूशन बढ़ जाती है तो कोरल ब्लीचिंग होती है। इसके अलावा इंक्रीज इन सेडिमेंटेशन, देखो जो हमारी कोरल जो हमारे पॉलिप्स होते हैं या कोरल जो इकोसिस्टम डेवलप होती है वो हमारी उथले सेलो वाटर में होती है। इसके अलावा वहाँ पे जो वाटर होनी चाहिए सेडिमेंटेशन फ्री होनी चाहिए। इसके अलावा थोड़ा सा हाई टाइड भी आनी चाहिए, ठीक है, ये सारी कंडीशन होती है। अब देखो किसी कारणवश जो हमारी आ, जो हमारी जो कोस्टल एरिया है वहाँ से सेडिमेंट का डिस्चार्ज ज़्यादा होने लगा, मान लो हमारी लैंड्स एंड लैंड्स में इरोजन एक्टिविटी ज़्यादा होने लगी और सेडिमेंट ज़्यादा रिवर से डिपॉजिट होने लगे ओशियन में, तो सेडिमेंट यदि बढ़ जाएंगे तो कोरल्स जो हमारी इकोसिस्टम है वो हमारी उसके लिए फेवरेबल नहीं होती है और हमारी कोरल ब्लीचिंग होने लगेंगे। तो यहाँ पे सेडिमेंटेशन की बढ़ने की वजह से भी हमारी कोरल ब्लीचिंग होती है। इसके अलावा यदि एक्सट्रीम लो टाइड आते हैं, बहुत छोटे कम टाइड आते हैं, तब पर हमारी कोरल ब्लीचिंग होती है, क्योंकि उसको सफिशिएंट जो न्यूट्रिएंट्स हैं अलग जगह से वहाँ पे आ नहीं पाते हैं और फिर वहाँ न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है।
तो extreme low tide, increase in sedimentation, ocean pollution में इंक्रीज, ओशियन एसिडिफिकेशन में इंक्रीज और वार्मिंग सी वाटर में इंक्रीज, इन सब कारणों की वजह से हमारी Coral Bleaching होती है। ठीक है, तो ये हमारा रीजन्स हो गया, इसी को मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ आप कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसी लगी। यदि कोई भी पॉइंट इसमें और एडिशन करना चाहते हैं या कुछ इसमें डिलीशन करना चाहते हैं तब पर भी अपने थॉट को आप कमेंट करके शेयर कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.